हेलो मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खुश होंगे और एकदम स्वस्थ होंगे। तो Friends, आज 14 अगस्त है, आज मैं ये वीडियो बना रही हूँ। हो सकता है आज नहीं तो कल वीडियो पोस्ट हो जाएगा। तो कल हमारे azadikajashn है, देश की आज़ादी का। तो आप सभी को, पूरी यूट्यूब फैमिली को मेरी तरफ से swantartadiwas की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो आज का वीडियो बहुत ही स्पेशल, बहुत ही खास वीडियो है। तो रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि छोटा सा वीडियो है, प्लीज़ वीडियो को पूरा देखना। और आज मैं मेरा लिखा हुआ को सुनाने जा रही हूँ आपको, तो बिना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं।
प्राण अपने न्यौछावर कर गए, अपने खून से वंदे मातरम लिख गए। वो बेवक्त मंजिल को पा गए और ये जश्न आज़ादी का हमें दे गए। उनके खून का कर्ज अब हमें ही चुकाना है और जो काम उन्होंने तलवारों से किया हमने कलम से कर दिखाना है। हमने खुद पढ़ना है और देश को पढ़ाना है। दुनिया के हर कोने में बस वंदे मातरम लिखते जाना है। याद रखना, उनके रास्ते से ही हम आए हैं और उसी मंजिल को जाना है। और जो कर्ज उन्होंने हमें दिया उसका हिसाब हमें वहाँ जाकर गिनाना है। भारत पढ़ भी गया, आगे बढ़ भी गया, दुनिया के हर कोने में नाम जमाए बैठा है, पर हकीकत में kursiwalakrodpati और gareeb vanhi par baitha hai। सब खुश रहना, मिलके रहना, यही तो वो जाते जाते कह गए। और हम इस अमीर गरीब के चक्कर में आगे कम और पीछे ज़्यादा फिसल गए। याद रखना, अगर कर्ज कम होने की बजाय बढ़ गया तो लगता है फिर से वही दिन आएगा और फिर उस खून की कीमत आम आदमी देशभक्त बनकर चुकाएगा। तो ये छोटी सी कविता लिखी है मैंने 15 अगस्त पर, और ये अब नहीं लिखी है, ये मैंने पिछले साल लिखी थी और मैंने यूट्यूब चैनल पे इसको अपलोड भी किया था। तब अपने पास इतनी ऑडियंस भी नहीं थी और फेस कवर करके अपना वीडियो बनाती थी। तो मैंने सोचा क्यों ना आपकी बार इसको दोबारा पोस्ट किया जाए। हालांकि अब आपको वो वीडियो नहीं मिलेगी, मैंने उसको प्राइवेट कर दिया है। तो ये कविता नहीं है, ये मेरे विचार हैं। और देश हमेशा सबसे ऊपर है और सबसे ऊपर ही रहेगा। पर देश के साथ साथ में हमारी जो, अ, सामाजिकता की भावना है, खासकर जो अपने भारतीयों की पहचान है, तो उस चीज़ को हमेशा बरकरार रखना, ये विचार है मेरे को लगता है कि हर भारतीय के होने चाहिए। और सच में हम चाहें ना कि हम, अ, सबको साथ लेके चलें, मिल के चलें, तो पक्का ये तो बात सही है कि देखो सबको साथ लेके नहीं चल सकते, पर कुछ तो सुधार हम कर ही सकते हैं। और थोड़े थोड़े से तो क्या है कि बूंद बूंद से घड़ा भरता है। तो हो सकता है कि कुछ अच्छा हमेशा हमारे देश के लिए, हमारे समाज के लिए और साथ में साथ हमारे परिवार के लिए, हमारे लिए भी होगा। तो हमें हमेशा ये कोशिश करनी चाहिए। तो ये मेरे विचार, ये मेरी कविता आपको कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके बताना, और पसंद आए तो लाइक और शेयर करना। चैनल पे नए हो या सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर ज़रूर करना। Thank you, thank you so much, thank you for watching. और एक बार फिर से आपको swantartadiwas की बहुत बहुत शुभकामनाएं।